Hello everyone, welcome you all, स्वागत है आप सभी लोगों का। और आज आपका स्वागत करने में थोड़ा सा मैं डिले हो गया हूँ, थोड़ा सा पर्सनल वर्क की वजह से ये वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड नहीं हो पाया था, तो वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड करने में डिले हुआ तो फिर अपलोडिंग में डिले होगी। हालांकि Telegram पे मैंने आपको बता दिया था। जैसा कि आपको पता है कि पहले टेस्ट सीरीज होती है, फिर उसके बाद सोल्यूशन आता है। तो हमने टेस्ट सीरीज किया था मैकेनिक्स का और मटेरियल ऑफ सॉलिड का। हालांकि मटेरियल ऑफ सॉलिड कहने के लिए तो है इसमें, बट बेसिक क्वेश्चन पूछे गए थे इससे, और मैकेनिक्स को भी आपको हो Engineering Mechanics या फिर जनरल फिजिक्स के क्वेश्चन पूछे गए थे। हालांकि ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। सो आपको ऐसे नहीं लेना है कि रैंडम क्वेश्चंस हैं इनको करना नहीं है, करना है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। अब हम बात करते हैं हमारे कुछ स्टार परफॉर्मर के बारे में। इन लोगों ने अच्छा परफॉर्म किया है टेस्ट सीरीज में और मैं उम्मीद करता हूं कि आगे भी अपनी ये परफॉर्मेंस को कंसिस्टेंट रखेंगे और जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता है तब तक रखेंगे। हालांकि सीट काफ़ी ज़्यादा है, इनके अलावा भी बहुत सारे लोगों का सिलेक्शन होगा जिनका यहाँ पे नाम नहीं दिखा पा रहा हूँ मैं। ये कुछ फीमेल कैंडिडेट हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, इनसे भी वही उम्मीद है जो मेल कैंडिडेट से है। अगर अभी तक आपने मेरे टे-, Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए भैया, यहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाती है, ये ग्रुप है, यहाँ पे आप अपना डिस्कशन कर सकते हो। Instagram, Facebook, Twitter, ये सारे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे भी आप मुझसे जुड़ना चाहते, चाहते हैं जरूर जुड़ें।
Educating today for better tomorrow.
चलिए अब कुछ स्टैटिक्स की बात कर लेते हैं, इसके बाद सीधा सोल्यूशन पे मूव करेंगे। तो यहाँ पे कुछ स्टेट वाइज स्टैटिक्स है, पहले मैंने मेंशन कर दिया है ताकि यहाँ पे टाइम वेस्ट हमारा नहीं हो। ये कुछ कैटेगरी के स्टैटिक्स हैं, आप देख सकते हो किस कैटेगरी के कितने कैंडिडेट अपीयर हुए थे। ये कुछ आपके क्वालिफिकेशन का स्टैटिक्स है, तो इसको भी आप देख सकते हो। बाकी अब बात करें परफॉर्मेंस की, तो ये बेसिकली चार्ट है। एवरेज आप देख सकते हो कि एवरेज है 24.26। तो उम्मीद करता हूं कि हमेशा आप एवरेज से ऊपर रहने की कोशिश करोगे अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। कोई बहाना नहीं चलेगा कि टेस्ट सीरीज तैयारी करके नहीं दिए या ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। भाई आप टेस्ट सीरीज दे रहे हो, टेस्ट सीरीज का फायदा तभी है जब आप उस सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करके दो। अगर बिना प्रिपरेशन आप टेस्ट सीरीज देते हो तो आप अपने मन में तो ये तो रहेगा कि यार प्रिपरेशन किया होता ना तो एकदम से फाड़ डालता पूरा पेपर, बट प्रिपरेशन नहीं किया इसलिए थोड़ा सा कम रह गया। मतलब कभी भी आप अपनी एक्चुअल कैपेबिलिटी को जज नहीं कर पाओगे, हमेशा संदेह में रहोगे कि अगर अगली बार प्रिपरेशन करके दूंगा तो एकदम से गजब का नंबर ला दूंगा। तो भैया एक बार प्रिपरेशन करके दो, एक बार नहीं हर बार प्रिपरेशन करके दो, ताकि आप अपनी कैपेबिलिटी को मेजर कर पाओ कि आप कहाँ पे एग्जिस्ट करते हो और फर्दर उस हिसाब से आप अपना प्लान कर पाओ। अगर तैयार करके आप टेस्ट सीरीज नहीं देते हैं तो फिर मतलब नहीं है आपको टेस्ट सीरीज देने का। और यहाँ पे मैंने एज यूजुअल जैसे कि मैं बनाते रहता हूँ कि कितने लोग किस कैटेगरी में हैं, तो extraordinary, excellent, very good, good category, average, below average, hard work, तो ये सारी कैटेगरी है। मैं उम्मीद करता हूँ जो लोग जिस भी कैटेगरी में फॉलो करते हैं उससे इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। ये बेसिकली मार्क्स हैं, किस कैटेगरी के क्या मार्क्स हैं वो आगे आपको चार्ट में भी दिखा होगा। अब हम बात करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की, लिमिटिंग फ्रिक्शन। लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
लिमिटिंग फ्रिक्शन मैक्सिमम लोगों ने सही भी किया है। लिमिटिंग फ्रिक्शन वो फ्रिक्शन होता है जब कोई बॉडी टेंस करती है कि अब वो स्लाइड करना स्टार्ट करेगी। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ये मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन है। क्या है ये? मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन भी कह सकते हैं ना कि अब इससे ज्यादा फ्रिक्शन नहीं बढ़ेगा भैया, अगर इससे ज्यादा फोर्स अप्लाई करते हो तो आपकी बॉडी मूव करना शुरू कर देगी। और ये मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है ना, ये मैक्सिमम फ्रिक्शन भी एक तरह से होता है, क्योंकि जैसे ही बॉडी मूव करने लगती है फ्रिक्शन थोड़ा सा डिक्रीज कर जाता है अपने स्टैटिक, अ, कंडीशन से। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है the angle between the resultant. इसमें थोड़ा सा लोगों को डाउट हुआ है एंगल ऑफ रिपोज में and angle of limiting friction में। आप थोड़ा सा ध्यान रख लो कि अगर हम किसी प्लेन की बात करें, हालांकि पहले मैंने बताया था, तो ये जो एंगल होता है इंक्लाइंड प्लेन और हॉरिजॉन्टल के बीच में, अगर ये एंगल इतना है कि बॉडी आपकी स्लाइड करना शुरू कर दे तो इसे हम कहते हैं angle of repose, generally alpha से दिखाते हैं। बट यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जो रिजल्टेंट रिएक्शन है और नॉर्मल के बीच जो एंगल होगा, मतलब यहाँ पे आपका ये हो गया, ये आपका कंपोनेंट हो गया, हालांकि ये सारी चीजें हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। ये आपका नॉर्मल हो गया, इस डायरेक्शन में आपका फ्रिक्शन हो गया और फ्रिक्शन और नॉर्मल का ये रिजल्टेंट हो गया। ये एंगल अक्सर हम फाई से दिखाते हैं। तो ये जो एंगल होता है ना, इसे हम कहते हैं फ्रिक्शन एंगल। और जब ये एंगल, जब ये लिमिटिंग फ्रिक्शन या फिर आप कह सकते हो एंगल ऑफ रिपोज, जब इस पे पहुंच जाता है उस टाइम पे बॉडी ये स्लाइड करना स्टार्ट कर देती है, तो उसे कहते हैं angle of limiting friction. Next जो आपका क्वेश्चन है the Lami's theorem is applicable only for, किसके लिए एप्लीकेबल है लामीज थियरम? उम्मीद करता हूं सभी को पता होगा, ये कॉन्करेंट एंड कोप्लेनर फोर्सेज पे अप्लाई होता है। कॉन्करेंट फोर्सेज ऐसे फोर्सेज जो सेम पॉइंट से होके निकलते हैं या पास करते हैं। कोप्लेनर फोर्सेज ऐसे फोर्सेज जो सेम प्लेन में लगते हैं, मतलब उनका line of action same plane में होता है। यहाँ पे दोनों कंडीशन दिया गया है, मतलब सेम, सेम एक ही प्लेन में है और एक ही पॉइंट से पास हो रहे हैं। सपोज कर लीजिए इस तरीके से, देखिए ये इनका कॉमन पॉइंट है और एक ही प्लेन में एक्ट हो रहे हैं। अपर अज्यूम कर लेते हैं एंगल अल्फा है, ये एंगल बीटा है, ये एंगल गामा है। अगर ये F1 है, F2 है, F3 है, हालांकि आप सभी लोगों को पता होगा बट एक बार मैं इसको आपको याद दिला देता हूं। तो अगर हम ये फोर्स F1 लिखते हैं, दैट्स मीन इसके अपोजिट का हम जो एंगल होता है उसका साइन कंपोनेंट लेते हैं, तो ये साइन बीटा हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हम F2 लिखते हैं तो ये हो जाएगा साइन गामा। इसी तरीके से हम F3 लिखते हैं तो ये हो जाएगा साइन अल्फा। ठीक है, तो ये आपका होता है लामीज थ्योरम का फॉर्मूला। ये अप्लाई कब करते हैं? जब फोर्स कॉन्करेंट है एंड कोप्लेनर हो। In which of the following situation particle will not in equilibrium. थोड़ा सा फंडामेंटल क्वेश्चन है, क्यों डाउट हुआ है आप लोगों का, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्या आपकी गलती हुई है। बात क्या कर रहे हैं, ये नॉन इक्विलिब्रियम की बात कर रहे हैं, मतलब आपकी बॉडी नॉन इक्विलिब्रियम में है। दैट्स मीन कि वहां पे क्या होगा, अनबैलेंस्ड फोर्स होगा ना, अनबैलेंस्ड फोर्स होंगे तभी तो वो नॉन इक्विलिब्रियम में होगी, ठीक है। अब देख लो आप कहां पे आपका अनबैलेंस्ड फोर्स आ सकता है, ठीक है। अगर कोई वेलोसिटी, कोई बॉडी क्या है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है, दैट्स मीन कि delta V by delta T zero होगा, कोई एक्सेलरेशन नहीं है, ठीक है, no unbalance force, Newton, according to the Newton second law. Moving in the straight line with constant speed, same condition. Body moving with zero acceleration, same things. यहां पे क्या मेंशन किया गया है, body moving moving in circle with constant speed. अब ये देखो, आप कहोगे कि यहां पे भी तो कांस्टेंट स्पीड है, हम सभी को पता है कि ये क्या होता है, जो हमारी एंगुलर स्पीड होती है, जो वेलोसिटी होती है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होते हैं। जब ये वेक्टर क्वांटिटी है, दैट्स मीन कि ये मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों पे डिपेंड करते हैं। यहां पे ये इनका मैग्नीट्यूड तो कांस्टेंट है, बट इनकी डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज हो रही है, दैट्स मीन कि वेक्टर की वैल्यू चेंज हो रही है। वो डायरेक्शन चेंज कौन करेगा, उस डायरेक्शन को चेंज करने के लिए वहां पे कोई फोर्स तो चाहिए। कौन सा फोर्स होता है वो, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। तो दैट्स मीन कि वहां पे एक एक्सेलरेशन भी है। कौन सा एक्सेलरेशन है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है, इसीलिए यहाँ पे एक फोर्स है, दैट्स मीन कि वहां पे एक अनबैलेंस फोर्स है। तो कंडीशन कौन सी बनी, नॉन इक्विलिब्रियम की। जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लेवल का है, बट ये क्वेश्चन अगर आप चाहोगे कि एग्जाम में आपने पहले से नहीं किया हुआ है और एग्जाम में इसको सॉल्व करो तो बहुत टाइम टेकिंग होगा ये। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं। यहाँ पे चार कंडीशंस बनती हैं, चारों कंडीशंस के मैं आपको फॉर्मूला बता दूंगा। अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे फॉर्मूला तो नहीं चाहिए, मुझे इसको सॉल्व करना है, तो मैं कैसे सॉल्व करना है ये बता देता हूं आपको। आप इसको थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री है लगा के सॉल्व करते रहना। मैं फोर्स बैलेंस कैसे करना है आपको ये बता देता हूं, चारों केस बता देता हूं। यहाँ पे ये मेंशन किया गया है कि ये एंगल है आपका अल्फा, कोई ये बॉडी है, सपोज कर लीजिए कि हमारे पास बॉडी है, इसका वेट भी आपको दिया गया है डब्ल्यू, ठीक है। आपसे कहा गया है then the force required to drag the body when it is just impending to move, ठीक है। तो आपको कितना मिनिमम फोर्स चाहिए ताकि इस बॉडी को आप ड्रैग कर पाओ। ड्रैग का मतलब बेसिकली ये है कि आप ऊपर की तरफ खींचो, बट यहाँ पे मैं चार कंडीशन आपको बताता हूं कि जब ये ऊपर की तरफ जाएगा तो क्या फॉर्मूला होगा, जब ये नीचे के साइड जाएगा तब क्या फॉर्मूला होगा। ये दो केस हो गई, दो केस फोर्स के कंडीशन बनती हैं। एक कंडीशन ये है कि आप फोर्स इस प्लेन जो इंक्लाइंड प्लेन है इसके पैरेलल लगाओगे फोर्स, मतलब फोर्स का यहाँ पे बात कर रहे हैं हम एफर्ट का, जो आप खींचोगे इसको, ठीक है, जब इसको आप पुल करोगे उसकी हम बात करेंगे, तो पुलिंग फोर्स इसके पैरेलल लगाओगे तब क्या होगा। एक ये भी कंडीशन हो सकती है कि जो आपका पुलिंग फोर्स है वो आपने इसके पैरेलल ना लगा के हॉरिजॉन्टल के पैरेलल लगाया हुआ है। कैसे लगाया हुआ है, हॉरिजॉन्टल के पैरेलल। तो इस केस में क्या कंडीशन होगी, दोनों फोर्स के केस में दो कंडीशन आएगी। जब बॉडी अपवर्ड डायरेक्शन में जा रही हो तब क्या होगा, जब बॉडी डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रही होगी तब क्या होगा।
जब फोर्स हम पैरेलल लगाएंगे तब बहुत ज्यादा तकलीफ नहीं होती है, इजीली आप कंपोनेंट फाइंड आउट कर पाओगे। कैसे कंपोनेंट फाइंड आउट कर पाओगे, ये एंगल क्या हो जाएगा आपका, अल्फा हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा एम जी, चलो वेट दिया हुआ है तो हम डायरेक्टली वेट लेते हैं, एम जी नहीं लेते हैं, तो ये हो जाएगा W cos theta, sorry cos alpha, और इधर आपकी इधर आपका जो फोर्स हो जाएगा that is W sine alpha, ठीक है। और जब इस बॉडी को आप अपवर्ड डायरेक्शन में पुल करोगे उस टाइम पे फ्रिक्शन किधर लगेगा, इस डायरेक्शन में लगेगा, तो सिंपली फोर्स बैलेंस कर लेते हैं। तो जब यहाँ पे आप फोर्स बैलेंस करोगे तो इस डायरेक्शन में दो फोर्स हैं और जो आपका अप डायरेक्शन में फोर्स है ये एफ है, जो कि पैरेलल है, कोई कंपोनेंट नहीं है, पूरा फोर्स उसी डायरेक्शन में है। तो ये क्या हो जाएगा डब्लू, मतलब ये डब्लू की बात कर रहे हैं weight, sine alpha plus mu N, ठीक है। एन की वैल्यू यहाँ पे क्या दिया गया है आपको, एन की वैल्यू दिया गया है, ये वाला वैल्यू है, ये नॉर्मल है आपका ना, ये नॉर्मल है, तो इसको बैलेंस कौन कर रहा है, इसका कॉस कंपोनेंट कर रहा है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे म्यू कॉस अल्फा, ठीक है। म्यू की वैल्यू क्या होती है भाई, इसके पहले भी मैंने प्रूव किया हुआ है, क्या होती है, tan phi equal to mu होता है। अगर आप भूल गए तो थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूं, ये एंगल होता है आपका phi, tan phi equal to क्या हो जाएगा, friction force divided by N, और आपका फ्रिक्शन फोर्स होता है क्या, फ्रिक्शन फोर्स इक्वल टू होता है म्यू एन, ठीक है। तो यहाँ से tan theta equal to mu equal to क्या हो जाएगा, एफ बाई एन, और यहाँ से टेन थीटा, मतलब दोनों सेम होते हैं। ये वैल्यू आपको यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देनी है, सिंपल ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व करना है। जब आप ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आपको जो एफ की वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी W sine alpha plus phi divided by cos phi. ये कब मिलेगी, ये वैल्यू मिलेगी जब आपकी बॉडी अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है। जब डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगी तो क्या होगा, बस कुछ नहीं होगा, यहां पे आपका माइनस साइन आ जाएगा। ये कौन सी कंडीशन है, जब फोर्स आपने इंक्लाइंड प्लेन के पैरेलल लगाया था। दूसरी कंडीशन क्या है, जब फोर्स आप इंक्लाइंड प्लेन के, इंक्लाइंड प्लेन नहीं मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन के पैरेलल लगाओ, मतलब आपका फोर्स कुछ इस तरीके से लग रहा है, ये आपका प्लेन है देख लो ये वाली, तो पैरेलल लग गया, ये एंगल क्या हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। अब यहाँ पे जो एफ लग रहा था वो एफ नहीं लगेगा, यहाँ पे आपका लग जाएगा एफ कॉस अल्फा, और जो नॉर्मल की वैल्यू होगी वो भी चेंज हो जाएगी। अब नॉर्मल की वैल्यू, पहले नॉर्मल की वैल्यू क्या थी, डब्ल्यू कॉस अल्फा, अब नॉर्मल की वैल्यू क्या हो जाएगी, W cos alpha plus F sine alpha, ये नॉर्मल की वैल्यू हो जाएगी आपके, और म्यू एज इट इज रहेगा। यहाँ पे एन की वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट कर दोगे। अगेन जब इसको सब्स्टिट्यूट करके और म्यू की जगह पे टेन टेन फाइव सब्स्टिट्यूट करके जब इसको सॉल्व करोगे, क्यों सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, क्योंकि आपको आंसर जो है अल्फा एंड फाइव की कंडीशन में दिया गया है। जब इसको आप फाइंड आउट करोगे तो यहाँ पे भी दो केस आएंगे, एक पॉजिटिव में आएगा एक नेगेटिव में आएगा। तो जो पॉजिटिव वाला केस होगा, जब ये अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहे हैं तो पॉजिटिव होगा, जब डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएंगे तो फ्रिक्शन फोर्स इस डायरेक्शन में लग जाएगा। भूलना नहीं है, फ्रिक्शन फोर्स रिलेटिव मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, वो इस कंडीशन में भी होगा जब नेगेटिव आएगा तो, ठीक है।
तो फ्रिक्शन फोर्स इस डायरेक्शन में हो जाएगा। पहले हम ये देख लेते हैं कि जब ये आप जाएंगे फ्रिक्शन फोर्स इधर लगेगा, उस केस में क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपका omega tan alpha plus phi, ठीक है। और दूसरा जब ये डाउनवर्ड डायरेक्शन मूव करेंगे फ्रिक्शन इस साइड हो जाएगा, फोर्स बैलेंस ही करना है, कर लोगे उम्मीद करता हूँ। स्टिल अगर आपको समझ में नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में या Telegram पे मुझे मैसेज करना, आप कोई डाउट होगा तो मैं वो बता दूंगा। तो यहाँ पे हो जाएगा omega tan tan alpha minus phi, very simple. तो दो फार्मूले ये हैं और दो फार्मूले ये हैं। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। हालांकि यहाँ पे कुछ भी कहा नहीं गया था कि आपका जो एफर्ट है या जो फोर्स आप अप्लाई कर रहे हो, ड्रैगिंग फोर्स, वो इंक्लाइंड प्लेन के पैरेलल है या हॉरिजॉन्टल के पैरेलल है। मगर क्या है, जो ऑप्शन दिए गए हैं ये सारे ऐसे दिए गए हैं जैसे ऐसा लग रहा हो कि ये हॉरिजॉन्टल के पैरेलल फोर्स लगाए गए हों। तो जब हॉरिजॉन्टल के पैरेलल लगाए गए हों तो इस तरीके से आपको फॉर्मूला लगाना है। उम्मीद करता हूं इसमें कोई डाउट नहीं होगा। थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा था, बट ये चारों केस आप याद कर लो। ये चारों केस पे क्वेश्चंस कभी-कभी पूछा जाता है और इनको आप एग्जाम में सॉल्व नहीं कर पाओगे, तो अच्छा है इनको आप याद रखो, जो भी ट्रिक से आपको याद रहता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अ बॉल इज रिलीज। इसमें भी कुछ लोगों को डाउट था, हालांकि डाउट नहीं होना चाहिए, बट ठीक है, कहीं कहीं पे इस क्वेश्चन में आंसर्स भी अलग-अलग आपको दिए गए होंगे। क्या होगा, कोई मान लीजिए लिफ्ट है, ठीक है, अगर इसमें कोई आदमी है और ऊपर जा रहा है, एक्सेलरेशन ए लगा हुआ है, नीचे जी लगेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो रिजल्टेंट एक्सेलरेशन होगा ए माइनस जी होगा, यही डाउनवर्ड जा रहा है तो जी माइनस ये होगा, ये सारी चीजें होंगी। मगर बॉल को आपने क्या किया, आप बाहर थ्रो कर दिया है, ठीक है, तो ये बाहर थ्रो करोगे तो ये फ्रीली फॉल करेगा, यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या लगेगा, केवल जी लगेगा। एक चीज हो सकता है कि जैसे ही आप फ्लो करो, इस बॉल को थ्रो करोगे, फ्रैक्शन ऑफ टाइम के लिए due to inertia of ball, ये बॉल क्या करेगा, थोड़ा सा अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करने की कोशिश करेगा, थोड़ा सा हो सकता है कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए, तो उस केस को छोड़ दें तो बाकी टाइम पे इस पे जो एक्सेलरेशन लगेगा वो जी ही लगेगा। अगर उस फ्रैक्शन ऑफ टाइम को, जस्ट मोमेंट को आप कैप्चर करना चाहते हो तो डेफिनेटली उस टाइम ए माइनस जी लगेगा। बट ठीक है, हम जनरलाइज केस लेते हैं तो बॉल अब फ्री फॉल हो रहा है तो एक्सेलरेशन क्या होगा, जी होगा। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, अगेन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। A block of mass m is placed on the smooth inclined plane, the inclination angle is phi. कहीं पे फाई अल्फा थीटा कुछ भी दिया गया है, आपको रटना नहीं है, जो एंगल दिया गया है वही लेना है। तो आपसे पूछा गया है force exerted by the plane on the block, क्या लगेगा भाई, लगेगा उसका कॉस कंपोनेंट। तो जो भी इसका वेट है m है तो G M G cos psi ये लगेगा, तो M G cos psi, I think so M G cos psi ये वाला सही है। काफी सारे लोगों ने इसको सही भी किया है, कुछ लोगों ने गलत भी किया है, गलत नहीं होने चाहिए इस टाइप के, आ, सिंपल क्वेश्चन, केवल फोर्स कंपोनेंट आपसे पूछा है। अगेन अगर आप गलत बताओगे तो फिर तो फिर आपको इंप्रूव करना चाहिए अपने पढ़ाई को या फंडामेंटल को।
नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, while walking on the slippery plane. अब इस क्वेश्चन में क्या था, गलत ऑप्शन सेलेक्ट हो गया था उस टाइम पे जब आप लोगों ने इसको अटेम्प्ट किया होगा, बाद में मैंने इसका आंसर चेंज किया है। पॉसिबल हो आपके मार्क्स इंक्रीज हो गए होंगे अगर गूगल फॉर्म ने अपडेट किया होगा, नहीं किए होंगे तो अपने हिसाब से वन मार्क्स इंक्रीज कर लेना। कभी कभी क्या होता है, don't know कैसे, मैं तो कोशिश करता हूँ कि सभी ऑप्शन करेक्टली हों, बट कभी कभी कोई ऑप्शन छूट जाता है, भूल जाता हूँ मैं क्लिक करना, ऊपर से कॉपी पेस्ट करता हूँ वही वाला रह जाता है या कुछ भी आ, नहीं चेंज हो पाता है। खैर नेवरदलेस ये सिंपल क्वेश्चन है। आप स्मॉल स्टेप लेते हो, यहाँ से मान लीजिए आप ऐसे चल रहे हो, आपने ऐसे स्टेप लिया, आपने ऐसे स्टेप लिया, आपने ऐसे स्टेप लिया, आपने ऐसे स्टेप लिया, ऐसे स्टेप लिया। सपोज कर लीजिए आप खड़ा हो, उस टाइम पे क्या होगा, आपके पूरा वेट इस नॉर्मल को बैलेंस कर होगा रिएक्शन को, और एफ इक्वल टू आपको पता है क्या होता है, म्यू एन होता है, और म्यू काफी कम होता है स्लिपरी प्लेन का, तो सारा दरमदार किसके ऊपर होता है, आपके नॉर्मल फोर्स के ऊपर होता है। क्योंकि फ्रिक्शन चाहिए, अगर फ्रिक्शन नहीं रहेगा तो आप गिर जाओगे। अब आपको एन बढ़ाना है, एन बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा, छोटे छोटे स्टेप लेने पड़ेंगे। ये अगर आप स्टेप लेते हो तो कंपोनेंट काफी कम हो जाएगा नॉर्मल का, जिसकी वजह से आपके गिरने के चांसेज बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, लार्जर नॉर्मल फोर्स होता है। कोई कहेगा लार्जर फ्रिक्शन फोर्स भी तो हो सकता है, हाँ अगर यहाँ पे फोर्स मेंशन रहे तो वो भी हो सकता है, अगर ये वाला मेंशन ना रहे तो आप लार्जर फ्रिक्शन भी ले सकते हो, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स को इंप्रूव करने के लिए ही हम ये करते हैं। ठीक है, तो अभी अप्रोप्रिएट ऑप्शन आपका फर्स्ट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अगेन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया, पूछा क्या है, सिंपली पूछा है ओमेगा, आपका जो रेशियो है वो ओमेगा होता क्या है, डब्ल्यू मतलब ओमेगा एंगुलर स्पीड, ये क्या होता है भाई, डेल्टा थीटा मतलब कितना एंगल चेंज हुआ और कितने टाइम में चेंज हुआ, यही होता है। तो अगर हम फर्स्ट वन की बात करें तो डेल्टा थीटा इसकी वैल्यू क्या है, थीटा ही है, कितना टाइम लगा, डेल्टा टी इसकी इक्वल टू क्या है, टी ही है, टी टाइम में दोनों कंप्लीट करते हैं। ओमेगा टू इक्वल टू क्या है, ये भी थीटा बाई टी ही है। ठीक है, अब ये कह रहे हैं कि सेम टाइम है, ये सेम है, ये सेम है, ये कह रहे हैं थीटा एंगल जो है ये एक पूरा कंप्लीट रिवोल्यूशन हुआ है, तो ये भी जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, थीटा क्या है यहाँ पे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, वो भी सेम है, तो जब वो भी सेम होगा तो दोनों का रेशियो क्या होगा, वन के इक्वल होगा। सिंपल क्वेश्चन था, इसमें भी आई थिंक सो कि गलत टिक हो गया था, आई थिंक सो यही टिक हुआ था गलत, और मैक्सिमम लोगों ने इसको सही किया है, तो आप लोग अपने वन मार्क्स माइनस कर लेना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, a heavy stone throw from the cliff. अब देखो इस क्वेश्चन में काफी सारे लोगों को डाउट होता है, क्यों डाउट होता है I don't know. Basic fundamental है, आपको फंडामेंटल के हिसाब से ही चलना है। आपको एक क्वेश्चन भी मैं यहां पे पूछता हूं कि अगर दो बॉडी हैं, एक हैवी है और एक, एक लाइट है, एक छोटी है एक बड़ी है, मान लीजिए ये बड़ी वाली बॉडी है एक छोटी वाली बॉडी है, दोनों को आप किसी पर्टिकुलर हाइट से थ्रो करते हो, कौन सी बॉडी पहले ग्राउंड को हिट करेगी, which one will hit the ground first. एक क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में बताना, हालांकि मुझे लगता है इस एक्सप्लेनेशन के बाद आप बता दोगे इसको क्या है एग्जैक्टली भाई, देखते हैं एक बार।
मान लीजिए किसी पर्टिकुलर हाइट पे है ये, एनर्जी कंजर्वेशन लगाते हैं, कितना एनर्जी होगी उसके पास, एम जी एच, यही तो पोटेंशियल एनर्जी होगी ना उसके पास, ठीक है। अब यही जो एनर्जी होगी, यही एनर्जी किस में कन्वर्ट होगी भैया, आपके काइनेटिक एनर्जी में, हाफ एम वी स्क्वायर। आपके मन में कुछ डाउट आ रहा होगा, डोंट वरी, मैं इसको क्लियर कर दूंगा, पहले इसको आप सुन लो। एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, वी की जो वैल्यू आएगी under root two G H आ जाएगी। यहां पे आप देख रहे होगे जी कांस्टेंट है, हर बॉडी के लिए सेम रहेगा, एच सेम हाइट से फेंके गए हैं तो वो भी सेम रहेगा। किस डायरेक्शन में फेंका जाएगा बिल्कुल ये डिपेंड नहीं करता, आपकी फाइनल वेलोसिटी आपने बॉल को किस डायरेक्शन में थ्रो किया है इस पे डिपेंड नहीं करता है। अब आप कहोगे कि बिल्कुल आप सही कह रहे हो, जो हम फोर्स लगाएंगे, जो हम एनर्जी देंगे, उसका बैलेंस आपने कहाँ किया यहाँ पे, तो अभी उस एनर्जी को हम नेग्लिजिबल मान के चलते हैं। हम ये मान के चलते हैं कि जब कोई बॉडी ऊपर से थ्रो की जाती है, कुछ टाइम के बाद आप जो एनर्जी दिए रहते हो वो डिसअपियर हो जाती है, और उस टाइम पे जो बॉल आपका फ्री फॉल होता है वो केवल और केवल ग्रेविटी के वजह से होता है। अगर ये डिस्टेंस एच बहुत ही कम है, बहुत कम डिस्टेंस से आप फेंक रहे हो, तो बिल्कुल आपकी एनर्जी भी उस टाइम पे काम कर रही होगी। अगर बुलेट से आपने मारा बहुत क्लोज से तो क्या होगा, आप जमीन में ज्यादा जाएगी ना आपकी और हैवी स्पीड से हिट करेगी। But nevertheless in general case हम यहाँ पे ले रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं ये हाइट काफी ज्यादा है, आपने जो एनर्जी दिया था वो कुछ टाइम बाद डिसअपियर हो जाएगी और बॉडी सेम, बॉडी मतलब जो वेलोसिटी होगी उसकी हिट करने की वो सेम रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो आ, ये करेक्ट होगा क्योंकि ये डिपेंड नहीं करते डायरेक्शन के ऊपर। ये वाला जो है इसमें भी आप ऐसे ही अज्यूम करके चलना, इसमें थ्रो नहीं किया गया है, फेंका नहीं गया है, जस्ट छोड़ा गया है। एक हैवी बॉडी है, एक लाइट बॉडी है, दोनों को जस्ट छोड़ा जा रहा है, थ्रो नहीं किया जा रहा है। यहां पे ये क्वेश्चन है, इसका रिप्लाई आप कमेंट बॉक्स में करना विथ रीजन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, the work done by the external force on the system equal to change in, according to energy theorem क्या होता है भाई, टोटल चेंज इन एनर्जी। ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन फॉर्मूला बेस्ड है, उम्मीद करता हूं आप सभी को फॉर्मूला याद होगा। डेरिवेशन नहीं करना है, नहीं यहां पे करना है, नहीं आपको करके सीखना है, याद रखना है। डेरिवेशन आप लोगों ने फिजिक्स में किया होगा। अभी भैया MCQ टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको फॉर्मूला याद रहना चाहिए। फट फॉर्मूला लगाओ, क्लिक करके आंसर निकालो, बाकी सब छोड़ दो भैया, कब रिसर्च करना है। बहुत ही सिंपल फॉर्मूला क्या होता है, थ्री बाई एट आर। यहाँ पे डायमीटर दिया गया है, फट करने के चक्कर में डायमीटर मत रख देना, ये हो जाएगा 64, ये हो जाएगा 8, ये हो जाएगा 24, तो यहाँ हो गया आपका ऑप्शन 24। एक फंडामेंटल क्वेश्चन मैं आपसे यहाँ पे पूछूंगा कि हमारे पास एक कोई बॉडी है रेगुलर, कैसी बॉडी है भैया, रेगुलर बॉडी है। इस रेगुलर बॉडी को दो कंडीशन में कास्ट किया गया है। एक कंडीशन में जो इसका मास है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, दूसरे कंडीशन में इसका मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है।
आपको बताना है कि किस केस में सेंट्रॉयड और सेंटर ऑफ ग्रेविटी कोइंसाइड करेंगे। ध्यान रखो ये रेगुलर बॉडी है, मतलब इसकी डायमेंशन रेगुलर है, मास डिस्ट्रीब्यूशन रेगुलर नहीं है। एक केस में रेगुलर है, एक केस में अनयूनिफॉर्म है। आपको बताना है किस केस में जो सेंट्रॉयड और सेंटर ऑफ ग्रेविटी होंगे कोइंसाइड करेंगे और क्यों करेंगे। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन हो, centre of gravity of the solid cone, ये भी बहुत ही सिंपल है। क्या होता है, H by four from the base. ध्यान रखना है, आपसे वर्टेक्स पे पूछ रहा है तो अलग होगा और बेस से पूछ रहा है तो अलग होगा। बेस मतलब यहां से आपसे पूछ रहा है तो ये हो जाएगा एच बाई फोर, वर्टेक्स से पूछेगा तो क्या हो जाएगा थ्री एच बाई फोर, तो ये आंसर रहेगा आपका फोर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, moment of inertia of the rectangular section having, ये सारी चीजें आपको पता ही होना चाहिए। क्या आपसे कह रहे हैं भैया, ये आपका विड्थ है, थोड़ा बड़ा बना दिया बट टेंशन नहीं लेना है। ये आपका विड्थ है, ये आपका डेप्थ है। आपसे पूछ रहे हैं, देखो सारी कंडीशन दिया गया है, किस एक्सिस के अलोंग पूछ रहे हैं, कह रहे हैं passing through the centre of gravity parallel to the depth. ये आपकी डेप्थ है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ पे होता है, इनके सेंटर पे ही होता है ना सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है। ये सेंटर हो गया, यहीं पे होगा। इसके पैरेलल पूछ रहे हैं, मतलब इसके पैरेलल ये वाली एक्सिस हमारी, ये वाई वाई वाली भी ले लेते हैं, वाई वाई ये एक्स एक्स है। क्या होता है मुझे नहीं पता, आप कैसे याद रखते हो। इसके जो परपेंडिकुलर डायमेंशन, अगर ये ले रहे हो तो इसके परपेंडिकुलर में जो डायमेंशन होता है उसका क्यूब होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा D B cube by twelve. बहुत ही सिंपल, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। ये जो क्वेश्चन है ये भी क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन है। आपको करना क्या है, बस वेलोसिटी फाइंड आउट करना है एक्स की और वाई डायरेक्शन की, और उसका रिजल्टेंट फाइंड आउट कर लेना है। दोनों परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है तो कॉस 90 की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो एक तो ऐसे ही हट जाएंगे, तो आपको रिजल्टेंट क्या मिल जाएगा, वी आर इक्वल टू क्या मिल जाएगा, U X square plus U Y square. तो ये फॉर्मूला अब U X U Y find out करना है, तो यू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, यू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, D X by D T. Differentiation, double differentiation है, उम्मीद करता हूं आपको आता होगा। तो ये क्या हो जाएगा, फोर साइन का क्या होता है, कॉस थ्री टी हो जाएगा। तो एंगल है ना, दोबारा इसको करना पड़ेगा क्योंकि इसके अगेंस्ट में आप कर रहे हो, तो ये हो जाएगा थ्री। तो सिंपल क्या हो जाएगा, ट्वेल्व कॉस थ्री टी, ये हो गया। और जब आप यू वाई फाइंड आउट करोगे तो D Y by D T हो जाएगा, that is equal to minus हो जाएगा क्योंकि कॉस का माइनस होता है। अगेन यही सेम चीज आपको लगाना है, तो माइनस साइन थ्री टी हो जाएगा। जब आप स्क्वायर फाइंड आउट करोगे तो बाकी सारी चीजें कॉमन हो जाएंगी और ये बचेगा कॉस स्क्वायर थ्री टी और ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थ्री टी। तो थ्री टी मतलब थीटा ले लेते हो तो cos square theta plus sine square theta क्या होता है भाई, वन होता है। बाकी वन फोर्टी फोर है, बाहर हो जाएगा, उसका आप फाइंड आउट कर लेना अंडर रूट कितना हो जाएगा वैल्यू आपकी ट्वेल्व हो जाएगी। तो ये सिंपल कैलकुलेशन था।
The linear velocity of the body rotating omega along the circular path R, बहुत ही सिंपल है, ओमेगा आर होता है भाई, इसमें तो किसी को डाउट नहीं होना चाहिए और किसी से गलती भी नहीं होना चाहिए। स्टिल कुछ लोगों ने गलती किए हैं, उनको तो सजा मिलनी चाहिए। What does the area under the acceleration time graph represent? Area find out करने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, फार्मूला लगा दो भाई, डायमेंशन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, यूनिट एरिया की हो गई है, आपको बताना ही तो क्या होंगे, तो क्या है एक्सेलरेशन इनटू टाइम। क्या बना नहीं पता चल रहा है तो दोनों की यूनिट फाइंड आउट कर लो, अगर ऐसे पता नहीं चल रहा है तो एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है, metre per second square, second cancel out हो गया, एम बाई एस आ जाएगा। ये क्या शो करता है, ये शो करता है आपका स्पीड, बहुत ही सिंपल, तो मतलब वेलोसिटी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका वेलोसिटी। नेक्स्ट जो है, what is the slope of V T diagram या ग्राफ। वीटी ग्राफ स्लोप क्या हो जाएगा भाई, स्लोप क्या होता है, delta V by delta T. यहाँ पे ये क्या शो कर रहा है, एक्सेलरेशन, बहुत ही सिंपल, तो ये हो जाएगा एक्सेलरेशन। अब यहाँ पे एक चीज और मेंशन किया गया है कि ये है यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म मोशन के केस में एक्सेलरेशन क्या होता है, जीरो होता है, इसलिए ऑप्शन होगा आपका, मतलब डबल कंसेप्ट लगाया गया था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा आंसर, जीरो। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी बेसिक क्वेश्चन है, फंडामेंटल बेस्ड है, आ, बहुत कम लोगों ने सही किया, I don't know क्यों कम लोगों ने सही किया भाई, ये सबसे सही होना चाहिए और इसमें गलती होने के कोई चांस नहीं है। बेसिक चीजें हैं, मतलब फंडामेंटल अगर आपका क्लियर नहीं है तो फिर ऐसी गलतियां आप लोग करोगे। इजी क्वेश्चंस हैं। क्या करना है भाई आपको, फाइनल वेलोसिटी फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करते हो वेलोसिटी, v equal to क्या होता है, u plus A T होता है, यही फॉर्मूला आपने पढ़ा है। ये final velocity, initial velocity, acceleration, time, time t equal to four पे आपसे पूछा गया है, ठीक है। ये तो आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है, बोला है कि ये कैसा मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन, एक्सेलरेशन होगा नहीं, तो टाइम टी रहे चाहे टी स्क्वायर रहे, चाहे जो मर्जी वो रहे, चाहे सौ रहे चाहे हजार रहे, फर्क ही नहीं पड़ता, ये पूरी क्वांटिटी जीरो हो गई। तो इसके स्पीड में कोई चेंज होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे कोई अनबैलेंस फोर्स है ही नहीं, ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी से आगे बढ़ते रहेंगे। तो ऑप्शन होगा डी आपका फोर। भाई आप लोग क्यों गलती की है ऐसा यार, क्वेश्चन को थोड़ा सा रीड कर लिया करो, कहीं पे पढ़े हो सेम क्वेश्चन समझ के मत डाल दिया करो, थोड़ी बहुत चीजें मैं चेंज कर देता हूं, वहां पे आप गलती कर देते हो। When a particle move with the uniform velocity along the circular path then the particle has, particle के पास क्या रहेगा भाई, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन रहेगा ना, axial acceleration sorry tangential acceleration क्या होता है, delta V by delta T, ये भाई साहब तो हो जाएंगे जीरो। तो ये रहेगा आपका centripetal acceleration, normal acceleration, radial acceleration, ऐसे ही कहते हैं ना इन भाई साहब को, ऐसे कुछ होता है सीन। ये इधर जा रहे हैं टेंजेंशियल वाले, इधर आ रहे हैं, ये रेडियल कह दो, नॉर्मल कह दो, ठीक है, सब इन्हीं को कहते हैं, सेंट्रीपिटल कह दो, तो ये एक्सेलरेशन रहेगा, बाकी सारा क्या हो जाएगा जीरो। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, pure bending means, pure bending कम होती है जब वहां पे कोई एक्सियल फोर्स नहीं हो, कोई शेयर स्ट्रेस नहीं हो, कोई टॉर्शनल फोर्स नहीं हो, उस केस को हम क्या कहते हैं, प्योर बेंडिंग कहते हैं। तो प्योर बेंडिंग के केस में शेयर फोर्स जीरो होगा, मैक्सिमम लोगों ने सही भी किया है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बहुत ही राम कहानी लिखी हुई है, राम कहानी को आप लोग पढ़ लेना। मैं जो मेन चीज है वो बता देता हूँ। सर्कुलर क्रॉस सेक्शन में क्यों ऐसा होता है भाई, क्योंकि जब आप एलिमेंट्री एरिया लेते हो तो आपने ध्यान दिया होगा ना, circular cross section elementary area, इसके हर सेक्शन की जो डिस्टेंस होती है वो सेम होती है, मतलब जो टॉर्शन लग रहा होता है वो सेम है। अगर यहीं के जगह पे आपने ये ले लो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, ठीक है, मान लीजिए हमारे पास रेक्टेंगुलर है, हमने ये ले लिया, ये डिस्टेंस डिफरेंट, ये डिस्टेंस डिफरेंट, ये डिस्टेंस डिफरेंट, ये डिस्टेंस डिफरेंट, तो जो टाउ की वैल्यू होगी, टी की वैल्यू होगी अलग लगेगी, जो स्ट्रेस की वैल्यू होगी वो भी अलग लगेगी। इस केस में सेम लगता है, ठीक है, तो यहाँ पे ये वैलिड होता है। इन शॉर्ट अगर दूसरों की भी बात करें तो वहाँ पे मेजरेबल नहीं रहेगा, बट स्टिल ये एजम्पशन ज़्यादा एक्यूरेट होता है सर्कुलर क्रॉस सेक्शन के लिए। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, for the two shaft connected in the parallel which of the following of each shaft is same. अब ये पैरेलल में है, आप लोगों ने पढ़ा होगा पैरेलल और सीरीज कनेक्शन। ये आपकी दो शाफ्ट हैं, सपोज कर लीजिए ये एक शाफ्ट है, एक छोटी वाली बच्ची वाली इसका बेबी इधर लगा देते हैं, ये एक शाफ्ट है, ठीक है। अगर हम जो इसका रोटेटिंग टॉर्क है मिडिल में लगाते हैं, मतलब बीच में लगाते हैं, और जो रेजिस्टेंस वाला टॉर्क होता है वो कुछ इधर आता है, ठीक है। ये तो देखो आप क्लॉकवाइज लगाओगे तो ये एंटी क्लॉकवाइज, ये भी एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो इस केस को हम क्या कहते हैं, इस केस को हम कहते हैं पैरेलल केस। इस केस में क्या होगा भाई, जो ट्विस्टिंग होगी वो सेम होगी, सेम होनी भी चाहिए, और जो टॉर्क होगा टी वो दोनों का समेशन होगा। और नेक्स्ट जो केस बनती है, अगर आपका जो रेस्टिंग फोर्स है किसी एक पॉइंट पर लगाते हो, किसी भी एंड पे, इधर लगा दो इधर लगा दो, जो आपने एफर्ट लगाए हैं वो, और जो रेस्टिंग होगा वो अपोजिट पे लगेगा। उस केस में क्या होगा, वो सेम टॉर्क से सबको रोटेट करेंगे, तो T one is equal to T two whatever that, दोनों में सेम होंगे। और थीटा क्या होगा, ट्विस्टिंग क्या होगा, theta one plus theta two. इसको आपने डिटेल में पढ़े होंगे MOS में। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the shear stress at the centre of the circular shaft under the torsion क्या होता है भाई, zero. Shear stress at centre line, centre line पे क्या होती है, हमेशा जीरो होती है। क्यों जीरो होती है भाई, फॉर्मूला से लिख लो या फिर कॉमन सेंस से कह दो। फॉर्मूला से भी आप कहोगे तो टाउ इक्वल टू क्या होता है भैया, T by J into R. जब आर हो गए जीरो तो भाई साहब पूरा हो गया जीरो। बाकी ये फॉर्मूला आप लोग याद रखना, बहुत सारे जगह यूज होता है। सिग्मा ये बीम के केस में यूज होता है, ये भी आपको याद रखना है, याद भी होगा, I hope so आप सभी लोगों को याद होगा। और शाफ्ट के केस में ये यूज होता है टाउ बाई आर, जो मैंने अभी यहाँ पे लगाया हुआ है, जी थीटा बाई एल। तो ये दोनों फॉर्मूले हैं, इनके बेस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इसको ध्यान रखना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, a shaft turn 500 RPM under the torque, ये दिया गया है। पावर आपसे पूछा गया है, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, फिर भी कुछ लोगों ने गलत किया है। क्या होता है भाई फार्मूला पावर का, P इक्वल टू होता है two pi N T by sixty. अब कोई गलत नहीं करेगा। एक चीज यहां पे ध्यान देने का होता है, कि आपका आपका आरपीएम दिया है तब तो ठीक है, रिवोल्यूशन पर मिनट दिया है तो तो ठीक है, अगर नहीं दिया है तो आप कन्वर्ट करके रखना, क्योंकि भाई साहब 60 पहले से यहाँ पे फॉर्मूला में लिखा गया रहता है। कभी-कभी यूनिट के वजह से कुछ क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, बट यहाँ पे वो डाउट नहीं है। यहाँ पे सिंपली आपको सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, जब कैलकुलेट करोगे आप तो आ जाएगा आपका 20। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में भी कुछ लोगों का मुझे पर्सनल मैसेज आया था कि उनको डाउट हो रहा है ये क्यों नहीं होना चाहिए, और मैक्सिमम लोगों ने इसको सही किया, मतलब जितने लोगों ने सही किया है उससे ज़्यादा लोगों ने ये करके गलत किया है। होता क्या है थोड़ा सा आप समझ लो। इन्होंने कहा है कि जो लेंथ है वो सेम है, लेंथ से ज़्यादा कुछ हमको लेना देना नहीं है। इन्होंने कहा है टॉर्क सेम है, इक्वल टॉर्क है ट्रांसमिटेड, एंड जो मैक्सिमम स्ट्रेस है वो भी सेम है। मतलब ये कह रहे हैं टाउ सेम है, तो टाउ इक्वल टू क्या होता है भाई, T by J into R, ठीक है। दूसरा केस अगर ले लें, ये टी वन ले तो बाकी सब टी वन टी वन कर लेना यार जल्दीबाजी में। टी टू ले लेते हैं, क्या हो जाएगा, ये टॉर्क टी टू हो गया, जे टू हो गया, मल्टीप्लाई are to हो गया, ठीक है। ये कह रहे हैं ये दोनों सेम है तो इन दोनों को इक्वेट कर देते हैं, टी वन जे वन ये आर वन। ये कह रहे हैं टॉर्क भी सेम है, कैंसिल आउट कर देते हैं। भाई ये क्या है, J by R, J by R क्या होता है, पोलर मॉडुलाई होता है, नहीं पोलर मॉडुलाई। अब कहोगे आप कि ये क्या होता है, फिर ये होता है भैया आई जेड, आई जेड क्या होता है, I X plus I Y. तो ये होता है आपका आई जेड को ही हम जे से भी दिखाते हैं, इसी को हम कहते हैं polar, polar moment of inertia. Polar moduli क्या होता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जैसे इसमें आप फाइंड आउट करते हो मॉडुलस, तो इसमें क्या करते हो वाई, आप बीम वाला जो क्वेश्चन मैंने उसके पहले बताया था सेक्शन मॉडुलस, तो यहाँ पे आप क्या हो जाएगा, जे बाई आर हो जाएगा, तो इसे हम कहते हैं पोलर मॉडुलाई। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा आपका ई, क्योंकि हमने इक्वेट कर दिया, दोनों क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, which theory of failure will you use for the aluminium component. ये वाले क्वेश्चन भी बहुत बार पूछे जाते हैं। इसका एक बेसिक फंडा होता है, आपको ये ध्यान में रखना होता है कि वो कौन सा मटेरियल है और किस रीजन से फेल होता है। जैसे डक्टाइल मटेरियल है, ठीक है, अगर इसको टेंसाइल स्ट्रेस इस पे लग रही है, टेंसाइल स्ट्रेन इस पे लग रहा है, तो ये दूर तक काम करेगा, मगर ये शेयर के अगेंस्ट में जल्दी फेल होता है। जब शेयर के अगेंस्ट में जल्दी फेल होता है, इसकी डिजाइन कैसे होनी चाहिए, शेयर के अगेंस्ट में होनी चाहिए, नहीं जिस केस में वो जल्दी फेल होगा, जिस लोडिंग में वो जल्दी फेल होगा, उसी के लिए तो आप डिजाइन करते हो, नहीं जो मैक्सिमम स्टैंड कर लेता है उसके लिए तो आप करोगे नहीं। तो यहाँ पे आ गया आपका मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस थियरी, क्योंकि ये शेयर स्ट्रेस के केस में वीक पड़ जाता है बेचारा। उसी तरीके से अगर हम ब्रिटल मटेरियल की बात करें तो ये ब्रिटल मटेरियल के लिए है प्रिंसिपल स्ट्रेन, ये मैक्सिमम एनर्जी वाले भी ब्रिटल मटेरियल के लिए हम यूज करते हैं। क्यों ब्रिटल मटेरियल? क्योंकि ब्रिटल मटेरियल ज़्यादा एनर्जी अब्जॉर्ब नहीं करता भाई, वो फेल हो जाएगा। ज़्यादा एनर्जी अब्जॉर्ब तो टेंसाइल मटेरियल करता है, तभी तो कहते हैं कि टेंसाइल मटेरियल काफ़ी टफ होता है, उसकी टफनेस काफ़ी ज़्यादा होती है, फ्रैक्चर से पहले बहुत एनर्जी वो एब्जॉर्ब कर लेता है, जो कि ब्रिटल के बस की बात नहीं है। तो इसलिए हम एनर्जी के अगेंस्ट में उसको डिजाइन करते हैं, भाई कम एनर्जी एब्जॉर्ब करके ये फेल हो जाएगा तो उसके अगेंस्ट में करते हैं। ध्यान रख लेना आप लोग, इसी को हम रेंकाइन भी कहते हैं, रेंकाइन थियरी भी इसको कहते हैं।
और ये जो आपकी maximum principal strain, maximum principal strain theory है, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थियरी को हम कहते हैं सेंट वेनेंट थियरी। एक डिस्टॉर्शन एनर्जी थियरी भी होता है। डिस्टॉर्शन एनर्जी थियरी बेसिकली हम डक्टाइल मटेरियल के लिए लगाते हैं, तो ये भी लगता लगाते हैं डक्टाइल के लिए, और डिस्टॉर्शन वाले भी लगाते हैं डक्टाइल के लिए। बाकी जो भी एनर्जी वाले हैं हम ब्रिटल मटेरियल के लिए यूज करते हैं, और इसको ट्रिस्कास भी कहते हैं। आप ध्यान रखना ये सारी चीज़ें, अलग अलग नाम से इन लोगों को बुलाते हैं तो सारे नाम याद रखना। इस क्वेश्चन में कुछ लोगों को डाउट हुआ है क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोगों ने कहीं पे देखा रहा होगा और आपने लैंग्वेज नहीं देखा। यहाँ पे टू मूवेबल एंड किया गया है, अगर वो मूव कर सकता है जिस एंड से वो लगा हुआ है, जब मूव करेगा इंटरनल रेजिस्टेंस डेवलप नहीं होगा तो स्ट्रेस आएगी नहीं। स्ट्रेस होता क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस ही तो होता है नहीं, तो स्ट्रेस जीरो होगी। अगर यहाँ पे फिक्स एंड होता, मतलब दो एंड फिक्स होते, अगर वो एक्सपेंड नहीं हो सकते हैं उस केस में यहाँ पे थर्मल स्ट्रेसेस आती। तो ये भी कुछ लोगों को डाउट था, मुझे पर्सनल मैसेज आया हुआ था, तो आप समझ लेना, थोड़ा सा क्वेश्चन को रीड कर लिया करें, केवल ऐसे ही देख के आप टिक ना करें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बट माशाअल्लाह भैया आप सारे लोगों ने, ये लोग भाई कौन से दुनिया में रहते हो आप, कैसे गलत कर रहे हो यार। मतलब इंजीनियरिंग करके अगर आप रिलेशन बिल्ड नहीं कर सकते, क्या कह रहे हैं, ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी के स्क्वायर है, बहुत ही सिंपल, हमने भी कर लिया। तो एस इक्वल टू एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लगाते हैं अपने बाबूजी का, क्या जाता है, ठीक है। एसेलरेशन कह रहे हैं, दो बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, एसेलरेशन पता चल जाएगा टाइम के अगेंस्ट में, तो ये क्या हो जाएंगे टू के टी हो जाएगा। अगेन ये तो वेलोसिटी हमको पता चल गई, वेलोसिटी का रिलेशन पूछेगा तो क्या होगा, लीनियर वेरिएशन होगा ना। और अगर फिर से हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो डी टी स्क्वायर हो जाएगा, ये हो गया एसेलरेशन, क्या बचेगा, टू के बचेगा। टू के क्या है, कांस्टेंट है भैया, तो कांस्टेंट आएगा। ये लोग इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, जय माता जी, कब तक जय माता जी साथ देंगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें भी कुछ लोगों को डाउट हो रहा है, अगेन हम मुझे पर्सनल मैसेज आया था, हालांकि ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, डाउट होना नहीं चाहिए, ठीक है। ये आपका एक प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म पे कह रहे हैं ये भाई साहब कितने किलोमीटर का है यार, वन मान लेते हैं, थाउजेंड मीटर लिख लेता हूं। फिर क्या है, आपकी ट्रेन है, मान लीजिए यहां से आपकी ट्रेन छकपक छकपक स्टार्ट हुई है, ट्रेन जा रही है, ठीक है, ट्रेन गई ट्रेन गई, कितने मीटर की है, 200 मीटर की है। कुछ लोगों को डाउट क्यों हो रहा है इसलिए मैं बता रहा हूं। मान लो ये ट्रेन 50 मीटर आगे निकल गई, ये इतनी बड़ी ट्रेन है, 50 मीटर आगे निकल गई, मतलब 50 नहीं 100 ले लेते हैं, 100 मीटर आगे निकल गई। क्या इसको कहेंगे कि ट्रेन स्टेशन को पास हो गई है? नहीं। ट्रेन का जब लास्ट एंड इस प्लेटफॉर्म के लास्ट एंड को क्रॉस कर जाएगा तब कहेंगे ना। जब ये वाला एंड यहां पे होगा तो ये ट्रेन का इंजन छकपक छकपक कहां पे रहेगा, यहां पे रहेगा। तो ये वाली डिस्टेंस कितना हो जाएगी भाई, 200 मीटर। तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर करना है ट्रेन को, कवर करना है 1200। अब मुझे लगता है कि किसी को डाउट नहीं होगा। स्पीड कितना दिया है, 20 मीटर पर सेकेंड। अगर इसको हम मीटर पर सेकेंड में कर लेते हैं तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। 60 सेकेंड में ये ट्रेन बिल्कुल अपना जो भी काम है वो कंप्लीट कर लेगी।
The path of one projectile as seen by the observer on the other projectile, ये क्वेश्चन है। अब बहुत सारे लोगों ने पैराबोला कहा है, ठीक है, इसको थोड़ा सा फील करने की जरूरत है। क्यों फील करने की जरूरत है बताते हैं। अब मान लीजिए एक प्रोजेक्टाइल है कोई सा, ठीक है, प्रोजेक्टाइल क्या हो रहा है, फ्री फॉल हो रहा है, मतलब वहां पे जी लग रहा होगा ना। दूसरा प्रोजेक्टाइल है, वहां पे भी कांस्टेंट एक्सेलरेशन जी लग रहा होगा, ठीक है। आपने क्या किया, इस पे बैठ गए, इसको देख रहे हो आप, दोनों में रिलेटिव एक्सेलरेशन, मतलब रिलेटिव जी क्या हो जाएगा, जीरो, मतलब रिलेटिव एक्सेलरेशन आर ए क्या हो जाएगा, जीरो। जब रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो मतलब delta V by delta T zero, मतलब वी क्या है, कांस्टेंट। अब जब वेलोसिटी कांस्टेंट है तो कैसा मोशन होगा, स्ट्रेट लाइन। आप कहोगे क्या मजाक कर रहे हो सर, वेलोसिटी से स्ट्रेट लाइन मोशन का क्या रिलेशन भैया? अगर स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं होगा तो वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी नहीं, क्योंकि वेलोसिटी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। कोई भी कर्व मोशन हो रहा होगा उस टाइम पे डायरेक्शन चेंज हो रहा होगा, उस टाइम पे वेलोसिटी कांस्टेंट हो ही नहीं सकती है, क्योंकि डायरेक्शन भी चेंज होगा तो वेलोसिटी का नेचर चेंज, मतलब वेलोसिटी तो वेक्टर है, वेलोसिटी चेंज हो रही है उस टाइम पे एक्सेलरेशन होगा, और हम ये कह रहे हैं यहाँ पे एक्सेलरेशन नहीं है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा क्या बनेगा, स्ट्रेट लाइन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है, हालांकि कॉन्फ्लिक्ट आंसर की देने वालों को, कुछ एग्जाम वाले मानते ही नहीं कि है। हालांकि आंसर यहाँ पे नन ऑफ दीज होना चाहिए क्योंकि प्रोपोर्शनल लिमिट तक वैलिड होता है, बट स्टिल कुछ एग्जाम्स में ऐसा देखा गया है कि सेम ऑप्शन के साथ इलास्टिक लिमिट उनकी ऑफिशियल आंसर की है और उन्होंने क्लेम के बाद भी इसको चेंज नहीं किया है। अब सोच लेते हैं ऐसा उन्होंने क्यों नहीं किया। तो अगर हम देखते हैं प्रैक्टिकली तो जो इलास्टिक लिमिट होती है प्रोपोर्शनल लिमिट से थोड़ा सा ऊपर होती है, और वहां तक भी आप देखोगे तो नियर अबाउट ये जो रिलेशन होता है स्ट्रेस और स्ट्रेन का वो नियर अबाउट लीनियर ही होता है। नहीं, मान लो यहाँ पे प्रोपोर्शनल है तो ये इलास्टिक लिमिट है तो लीनियर ही होता है, तो हुक्स लॉ को कह देते हैं कि यहाँ भी वैलिड है। बट ऑफिशियल आंसर हर जगह बुक्स में आपको तो यही मिलेगा, जो प्रैक्टिकल प्रूफ है वो भी यही कहता है कि प्रोपोर्शनल लिमिट ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। फिर एग्जाम वालों को कौन समझाए, बट मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि अगर कहीं नहीं है तो आप नन ऑफ दीज करो, अगर कहीं नन ऑफ दीज नहीं है तो आप इलास्टिक लिमिट कर सकते हैं, क्योंकि वो भाई साहब मानेंगे नहीं, उसी पे आपको मार्क्स मिलेगा। If the radius of wire stretch, कर दो भैया स्ट्रेच कर दो, क्या फर्क पड़ता है, प्रॉपर्टी के ऊपर कोई फर्क पड़ता नहीं है। वायर मैंगो थोड़ा नहीं बन जाएगा खींचने से, नहीं मैंगो वायर थोड़ा नहीं बन जाएगा खींचने से, जो जो रहेगा वही रहेगा। मतलब कहने का है कि जो मटेरियल की प्रॉपर्टी है वो चेंज नहीं होती है ड्यू टू मैकेनिकल रीजन, ठीक है, होती है, आप कहोगे होती है, बिल्कुल होती है। अगर आपको नहीं भरोसा है तो रबर को लिक्विड नाइट्रोजन में डुबा के देखो, सारी मैकेनिकल प्रॉपर्टी की धज्जियां उड़ जाएंगी, भाई उड़ जाएंगी, मगर यहाँ पे नहीं उड़ रही है, ठीक है। तो अभी हम मान लेते हैं कि ये अनइफेक्टेड रहेगा, एकदम वो एक्सट्रीम केस है, एक्सट्रीम केस में चेंज होता है।
स्ट्रेस स्ट्रेन एनालिसिस बहुत ही सिंपल, मैकेनिकल एनालिसिस करते हैं हम, मैकेनिकल प्रॉपर्टी फाइंड आउट करते हैं। If the material has identical property in all direction is said, क्या कहते हैं भाई उसको हम आइसेंट्रोपिक करते हैं। ये दो चीज है यार यहाँ पे, एक तो होमोजीनियस होता है कि हर पॉइंट पे मटेरियल की प्रॉपर्टी सेम हो, अगर इस पॉइंट पे भी सेम हो, हर डायरेक्शन में भी सेम हो, पॉइंट पे भी सेम हो, हर डायरेक्शन में भी सेम हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, आइसेंट्रोपिक कहते हैं। आर्थोट्रॉपिक मतलब वो वेरी करेंगे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, मतलब ये डायरेक्शन में अलग, इस डायरेक्शन में अलग, इस डायरेक्शन में अलग। एनियोट्रॉपिक मतलब कहीं पे भी वेरी करेंगे, ठीक है। ये सारी चीजें होती हैं, आपको पता होना चाहिए। The ratio between the tensile stress and tensile strain, ये तो बहुत ही सिंपल है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ई कहते हैं ना भैया, इसमें भी कुछ लोगों ने गलत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है द रिलेशन बिटवीन, ये रिलेशन तो सबको याद होना चाहिए, जितने भी रिलेशन है इसके तीनों में आपस में क्या रिलेशन है, क्या गुटरुगु करते हैं, वो सब आप लोग पढ़ लेना, याद कर लेना। The ratio between the change in volume to the original volume क्या कहते हैं, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, बहुत ज्यादा डिस्कस करने की जरूरत है नहीं। After which point stress strain diagram does metal cutting start, कब करेंगे भाई, फ्रैक्चर पॉइंट के बाद ना यार, मेटल कटिंग हो रही है मतलब वो कट कर दिया उसको, फ्रैक्चर हो गया, टूट गए भाई साहब, उनका जो भी स्टेमिना थी, जो भी स्ट्रेंथ थी वो खत्म हो गई, तो उसे हम कहते हैं भैया fracture point. The ability of material to absorb energy up to elastic limit क्या कहते हैं भाई, प्रूफ रेजिलियंस कहते हैं। ठीक, रेजिलियंस लिखा है तो इसको सही कर लेते हैं। टफनेस फ्रैक्चर पॉइंट तक जितना एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे उसे कहेंगे। The coefficient of the restitution, coefficient of the restitution होता है क्या भाई, कोलिजन के बाद, कोलिजन के बाद दो वेलोसिटी, मतलब एक बॉल आई इधर से, एक बॉल आई इधर से, दोनों कोलाइड कर गई। कोलिजन के बाद उनके बीच का जो सेपरेशन है, वो जो सेपरेशन रेट है उसका रेशियो, और दोनों जब एक दूसरे से मिलन करने जा रहे हैं उस मिलन का रेट है, कितना तेजी से मिलन करने जा रहे हैं उसका रेशियो क्या कराता है, ये कहलाता है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। ये कैसा भैया, प्लास्टिक इंपैक्ट है। प्लास्टिक इंपैक्ट मतलब चिपक गए, इतना स्ट्रांग मिलन हुआ कि छोड़ ही नहीं रहे, सदियों के मिले हैं, तो जब छोड़ेंगे ही नहीं तो जीरो हो जाएगा, सेपरेशन होगा ही नहीं। एक बार कोलिजन के बाद सेपरेशन नहीं हुआ तो ऊपर वाला टर्म क्या होगा, जीरो हो गया। जब ऊपर वाला टर्म तो सारा खिस्सा खत्म, नहीं। और जब भैया परफेक्टली इलास्टिक होगा तो जिस वेलोसिटी से आए थे, जिस वेलोसिटी से मिलने आए उसी वेलोसिटी से पनपन फरार हो गए, नहीं मतलब आए थे किस लिए, बस लड़ाई करने, बताने कि तुमने मुझे धोखा दिया, वो कहीं नहीं तुमने धोखा दिया, फिर दोनों ने कहा कि ठीक है चलो निकल लो, तुमने दिया है तो निकल लिए, उसी वेलोसिटी से आए तो उसी वेलोसिटी से निकल लिए। अब प्रिज्मेटिक बार, प्रिज्मेटिक बार का मतलब क्या होता है भैया, यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन।
अब अगेन ये भी पॉइंट बहुत ही सिंपल है, अनेर, अगेन आपको एनर्जी बैलेंस इक्वेशन लगाना है। यार वो डायग्राम नहीं लगाया, अच्छा लगाया हूँ, ये रहा आपका डायग्राम। यहाँ पे इनके पास एनर्जी क्या होगी, यही वाली तो होगी एम जी एच, और यही एनर्जी वेलोसिटी में कन्वर्ट हुई होगी। The velocity of the mass at the bottom, bottom पे पूछा है इसलिए आ, कुछ हाइट रहेगी नहीं, एच जीरो हो जाएगा, तो टोटल जो पोटेंशियल एनर्जी है वो टोटल काइनेटिक एनर्जी में चली जाएगी। अगर ऊपर कुछ निकल जाते तो अगेन इनकी वेलोसिटी चेंज हो जाती, बट अच्छा है आपसे सिंपल पूछा है ना कि बॉटम पे क्या होगा, तो अगेन क्या हो जाएगा M G H equal to half M V square, पहले ही बताया हूं मैं, तो under root two G H, बहुत सारे लोगों ने सही किया है। Which of this is an example of simple machine, भैया ये क्या है, किसके एग्जाम्पल है, ये वेज के एग्जाम्पल है ना, दोनों साइड से वेज बना होता है। Which of the following is a not type of simple machine, क्या है, स्प्रिंग है। हालांकि ये भी मुझसे गलत टिक हो गया था, वो कभी-कभी यार पता नहीं कैसे गलत रह जाता है, I don't know. तो यहाँ पे शायद मैंने पूली या समथिंग कुछ टिक हो गया था मुझसे, बट नेवरदलेस ये आंसर सही है और मैक्सिमम लोगों ने सही किया। कुछ लोग गलत भी किए हैं क्या, मतलब क्यों गलत किए हो भैया, किस दुनिया में रहते हो यार, इसको भी गलत करोगे क्या, कुछ भी राम भरोसे। If the mechanical advantage of the simple machine, ये तो मैक्सिमम लोगों ने सही किया है, टू टाइम हो जाएगा क्योंकि हमको पता है मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है भैया, output divided by F input. अगर मैकेनिकल एडवांटेज टू टाइम है तो आउटपुट क्या हो जाएगा, इनपुट का टू टाइम हो जाएगा, तो output is two time of input effort. If the value of Poisson ratio is zero then it's mean. इसमें भी कुछ लोगों को डाउट है, क्यों डाउट है भैया, ये तो डाउट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। पहले आप ये देख लो कि पॉइसन रेशियो होता क्या है, lateral strain divided by longitudinal या फिर एक्सियल स्ट्रेन, यही होता है, मैं लिख नहीं रहा हूं। तो ये एल से लेटरल, एस से स्ट्रेन कर लेते हैं, एस से लॉन्गिट्यूडनल कर लेते हैं और एस से स्ट्रेन कर लेते हैं, ठीक है। अब ये क्या कह रहे हैं भैया, अगर पॉइसन रेशियो जीरो है, कौन से केस में जीरो होंगे, लेटरल स्ट्रेन क्या हो जाए भैया, जीरो हो जाए, या तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन या एक्सियल स्ट्रेस क्या हो जाए भैया, इनफाइनाइट हो जाए। दो ही केस बनते हैं, तो दोनों case longitudinal strain in the material is infinite, हालांकि पहली वाली केस लेटरल स्ट्रेन जीरो नहीं दिया है तो ठीक है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, इसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। द मटेरियल इज रिजिड, पता नहीं भैया, ठीक है जो भी है। फोर्स क्या दिया है आपको, थाउजेंड। आपसे पूछा क्या भैया, एक्सेलरेशन मास दिया गया है, F equal to M A, बहुत ही सिंपल, हंड्रेड कैंसिल आउट हो जाएंगे, ten is the answer. Hundred percent होना चाहिए था बट यहाँ पे भी कुछ लोगों ने गलती किया है। टू पैरेलल फोर्स, ये आपको फोर्स दिया गया है, ये एक फोर्स है, दूसरा फोर्स है। Act on the body has resultant भी आपको दिया गया है, देन पूछा है कैसे फाइंड आउट करोगे, आपको एंगल फाइंड आउट करना है। रिजल्टेंट कितना है भाई, पचास ट्वेंटी फाइव है, स्क्वायर कर लेते हैं, ये क्या हो जाएगा भाई, हंड्रेड का स्क्वायर प्लस सेवेंटी फाइव का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा two into hundred into seventy five cos theta. Find out कर लेना थीटा क्या आएगा, zero, I think so zero आएगा। तो मतलब क्या होंगे, अनलाइक पैरेलल फोर्सेज, ठीक है। अनलाइक का मतलब क्या है, दोनों के मैग्नीट्यूड अलग हैं बट पैरेलल फोर्सेज है, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया आपका ऑप्शन ए। तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को all the best, good luck.